Here is a statement to the media. आगत करते हुए मुझे भहुत खुशी हो रही है। भारत और साउदी अरब के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक सम्मन सद्यों पुराने हैं। और यह सदेव, शवहार्दपुन और मैत्रिपुन रहे हैं। हमारे लोगों के बीच के गनिष्ट और निकट संपर्क हमारे देशों के लिए एक सजीव सेतु यानि लिविंग ब्रीज है। His Majesty की और Royal Highness आपकी व्यक्तिक दुरुची और मारदर्शन से हमारे द्वीपक्षिय सबंधों में और भी प्रगारता, मधूरता और शक्ति आई हैं। आज 21 सदी में साओधी अरब भारत के सबसे मुल्यवान स्ट्रेटेजिक पांटनर्स में है। यह हमारे विश्तरुत पडोस में हैं, एक करीबी दोस्त हैं और भारत की उर्जा सुरक्षा का महत्पपुन स्रोत भी हैं। 2016 में साओधी अरब की मेरी यात्रा के दोरान हमने अपने समंधों को विशेश रुप से उर्जा और सुरक्षा के खेत्रों में कई नए आयाम दिये थे। आप से अर्जेंटीना में दो माँ पहले हुई मुलाकात के प्रणाम स्वरू, सुरक्षा, व्यापार और निवेश के खेत्रों में हमारी स्ट्रेजिक पार्टरशिप के सार ने नया विस्तार लिया है। मुझे खुशी है कि आपके सुजाव की रुपरिखा के अनुसार हम दिवार्शिक सिखर सम्मिलन और स्ट्रेजिक पार्टरशिप कॉंसिल की स्थापना के लिए सहमत हुए हैं। इनसे हमारे समंधों को मजबूती, गती और प्रगती का लाब मिलेगा। फ्रेंड्स, आज हमने दिपक्षिय समंधों के सभी विशयों पर व्यापक और सार्थक चर्चा की है। हमने अपने आर्थिक सहयोग को नई उचायों पर ले जाने का निश्चे किया है। हमारे अर्थतंत्र में साउदी अरब से संस्थागत निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए हम एक धाचा स्थापित करने पर सहमत हुए है। मैं भारत के इंफरस्ट्रक्चर में साउदी अरब के निवेश का स्वागत करता हूँ। Your Royal Highness आपके Vision 2030 और आपके नित्रुतों में हो रहे आर्थिक सुधार भारत के प्रमुख कारकमों में जैसे मेक इन इंडिया, स्टार्ट अप इंडिया के पूरक है। हमारे उर्जा सबंधों को स्ट्रेटेजिक पार्टर्शिप में तब्दिल करने का समय आ गया है। दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में सौधी अरब की भागिदारी हमारे उर्जा सबंधों को बायर सेलर रिलेशन से बहुत आगे ले जाती हैं। हम अक्षय उर्जा के ख्षेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं। हम इंटरनेशनल सोलार अलाइंस में सौधी अरब का स्वागत करते हैं। परमानू उर्जा के शान्तिपुन उपयोग विशेश रुप से वाटर डिसलिनेशन और स्वास्त के लिए हमारे सहयोग का एक और आयाम होंगे। विशेश कर अपने स्ट्रेटिजिक वातावरन के संदर्प में हमने आपसी रक्षा सहयोग को मजबूत करने और उसका विस्तार करने पर भी सफल चर्चा की है। पिछले साल भारत साउदी अरप में प्रतिष्ठित जनाद्रिया समारों में गेश्ट अफ ओनर था। आज हमने अपने सांस्कृतिक समंधों को और मजबूत करने का लक्ष रखा है। व्यापार और परियतन को बढ़ाने हेतू साउदी अरप के नागरिकों के लिए इवीजा का विस्तार किया जा रहा है। भारतियों के लिए हज कोटे में बृद्धी के लिए हम हिज मैजेस्ट्री और रोयल हाइनेस के बहुत बहुत आभारी है। 2.7 मिलियन भारतिय नागरिकों की साउदी अरप में शांतिपुर्ण और उप्योगी उपस्तिती हमारे बीच एक महत्वपुर्ण कड़ी है। रोयल हाइनेस ने साउदी अरप की प्रगती में उनके सकारात्मक योगदान की प्रसमसा की है। आपने हमेशा उनकी भलाई का ख्याल रखा है। इसके लिए उनका आभार और दुआये हमेशा हमेशा आपके साथ है। फ्रेंट्स पिछले हपते पुलवामा में हुआ बरबर आतंगवादी हमला इस मानोता विरोधी खत्रे से दुनिया पर छाय कहर की एक और क्रुर निशानी है। इस खत्रे से प्रभावशाली डंग से निपटने के लिए हम इस बात पर सहमत है कि आतंगवाद को किसी भी प्रकार का समर्थन दे रहे देशों पर सभी संभव दबाव बढ़ाने की आवशक्ता है। आतंगवाद का इन्फास्ट्रक्चर नश्ट करना और इसको समर्थन समाप्त करना और आतंगवादियों और उनके समर्थनकों को सजाल दिलाना बहुत ही जरूरी है। साथ ही अतिवाद के खिलाब सहयोग और इसके लिए एक मजबूत कार्य योजना की भी जरूरत है ताकि हिंसा और आतंग की ताकते हमारे युवाओं को गुम्रा न कर सके। मुझे खुशी है कि साओधी अरब और भारत इस बारे में साजा विचार रखते हैं। Friends, पस्टिम एशिया और खाड़ी में शांती और सिर्ता सुनिस्टित करने में हमारे दोनों देशों के साजा ही था है। आज हमारी बातचित में इसक्षेतर में हमारे कारियों में तालमेल लाने और हमारी भागेदारी को तेजी से आगे बढ़ाने पर सहमत हुई हैं। समुद्री सुरक्षा और साइबर सुरक्षा जसे क्षेत्रों में और मजबूत दीपक्षिय सहयोग दोनों देशों के लिए लाब प्रद होंगे Your Royal Highness आपकी आत्रा ने हमारे रिस्तों के तेज विकास को एक नया आयाम दिया है मैं एक बार फिर हमारे निमंत्रन को स्विकार करने के लिए Royal Highness का सुक्रिया आदा करता हूँ मैं उनके और प्रतिनीदी मंडल के सभी सदस्यों की भारत में सुखत प्रवास की कामना भी करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद Thank you sir